Hello students, today we will learn about ascending and descending order. आज हम पढ़ेंगे कि ASCENDING ORDER कैसे सॉल्व होते हैं और DESCENDING ORDER कैसे सॉल्व होते हैं। सबसे पहले हम पढ़ेंगे कि ASCENDING ORDER किसे कहते हैं और कैसे इन्हें सॉल्व किया जाता है। ASCENDING order, arranging the numbers from the smallest to the largest number. Arranging the number, numbers को अरेंज करना कैसे, स्मॉलेस्ट से लार्जेस्ट नंबर की ओर। स्मॉलेस्ट से लार्जेस्ट नंबर की ओर अरेंज करने को क्या बोलते हैं हम, ASCENDING ORDER. अब देखते हैं हम एग्जाम्पल। फर्स्ट एग्जाम्पल है हमारे आगे 53,019, 6,989, 85,243, 82, 8,275, 53,009। अब सबसे पहले हम क्या देखेंगे कि कितनी डिजिट का है ये नंबर। तो सबसे पहले हम देखते हैं कितनी डिजिट है, 1 2 3 4 5। इसमें क्या है, 5 डिजिट्स, इसमें 4, इसमें भी 5, इसमें 4 और इसमें 5। हमने डिजिट देख ली। अब सबसे पहले कम डिजिट वाले देखेंगे क्योंकि स्मॉलेस्ट तो वही होंगे। तो कम डिजिट वाले कौन से हैं, ये और ये। अब ये भी 4 डिजिट है, ये भी 4 डिजिट है। अब इसमें हम क्या देखेंगे, लास्ट नंबर को देखेंगे कि थाउजेंड, थाउजेंड प्लेस पे कौन से नंबर है। अब इसमें है 6 और इसमें है 8, तो दोनों में से कौन सा स्मॉलेस्ट हुआ, 6,989। तो सबसे पहले क्या आ गया, 6,989। फिर उसके बाद सीधा सा ये आ जाएगा 8,275। इसके बाद अब 5 डिजिट का ये भी है, ये भी है और ये भी है। अब इसमें हम देखेंगे टेन, टेन थाउजेंड प्लेस पे कौन सी डिजिट है। इसमें है 5, इसमें 8 और इसमें 5। अब ये तो सबसे, सबसे लार्जेस्ट हो गया। अब इन दोनों में हम कंपेयर करेंगे। अब हम सेकंड देखेंगे, थाउजेंड प्लेस पे कौन सा है, 3, इसमें भी 3 है। अब हम 100 प्लेस पे देखेंगे, इसमें 0 है, इसमें भी 0 है। अब हम टेंस प्लेस पे देखेंगे, इसमें 1 है और इसमें 0 है। तो सबसे स्मॉलेस्ट कौन सा हुआ, 53,009। तो 53,009। फिर फोर थाउ-, फोर स्मॉलेस्ट कौन सा हुआ, 53,019 और लास्ट में कौन सा आ जाएगा, 85,243। ठीक है, इस तरह से ये सॉल्व हो जाएगा स्मॉलेस्ट से लार्जेस्ट की ओर। अब हम सेकंड एग्जांपल देखते हैं। सबसे पहले हम डिजिट देखेंगे कितनी डिजिट का है, 4 डिजिट, ये भी 4, ये भी 4 डिजिट, ये 5 डिजिट और ये 5 डिजिट। अब ये तीनों क्या है, 4 डिजिट के है, तो स्मॉलेस्ट हुए। तो सबसे स्मॉलेस्ट क्या होगा, इसलिए हम 1000 प्लेस देखेंगे, 5 8 4। सबसे स्मॉल क्या होगा, फोर, फोर वाला, 4,350।
उसके बाद सेकंड स्मॉलेस्ट 5342, फिर 8375। अब क्या है, ये दोनों हमारे फाइव फाइव डिजिट के हैं, तो इसके हम थाउजेंड टेन थाउजेंड प्लेस पे देखेंगे क्या है। इसमें क्या है सिक्स, इसमें भी सिक्स है। अब हम थाउजेंड प्लेस देखेंगे, इसमें टू है, इसमें भी टू है। अब हम हंड्रेड प्लेस देखेंगे, इसमें नाइन है और इसमें एट है, तो स्मॉलेस्ट कौन सा हुआ ये। तो अब क्या आ जाएगा sixty two thousand eight hundred fifty six. फिर लास्ट में हमारा लार्जेस्ट कौन सा हुआ sixty two thousand nine hundred fifty six. इसी तरह से ये भी आपका सॉल्व हो गया। तो ASCENDING ORDER में क्या होगा, स्मॉलेस्ट से लार्जेस्ट की ओर आपको जाना है। अब हम पढ़ेंगे DESCENDING ORDER किसे कहते हैं और कैसे इन्हें सॉल्व किया जाता है। Arranging the numbers from the largest to smallest number, मतलब अरेंज करना, कैसे अरेंज करना, लार्जेस्ट से स्मॉलेस्ट की ओर, लार्जेस्ट सबसे बड़े से स्मॉलेस्ट की ओर इसे सॉल्व करेंगे। ठीक है, एग्जाम्पल देखते हैं हम। अब सबसे पहले हम डिजिट्स काउंट करते हैं, कितने डिजिट का है, तो ये क्या है five digit, four digit, five digit, five digit और फोर डिजिट। तो अब इसमें क्या होगा, लार्जेस्ट देखना है तो लार्जेस्ट कौन सा होगा, सबसे ज्यादा डिजिट वाला। तो इसमें क्या है five five five, three three digits हैं। अब इसमें हम क्या करेंगे, टेंस प्लेस देखेंगे, सिक्स नाइन सिक्स, तो सबसे लार्जेस्ट क्या हुआ नाइन, तो नाइन वाली डिजिट को लिख देंगे ninety four thousand two hundred thirty six. अब इसमें भी सिक्स है, इसमें भी सिक्स है, तो हम थाउजेंड प्लेस पे देखेंगे, इसमें क्या है सेवन और इसमें क्या है टू, तो क्या आएगा सेवन लार्जेस्ट होगा, तो sixty seven thousand eight hundred three. फिर उसके बाद क्या आ जाएगा sixty two thousand nine hundred ninety eight. अब ये भी फोर डिजिट है, ये भी फोर डिजिट है, तो हम थाउजेंड प्लेस पे देखेंगे क्या है। अब इसमें क्या है एट और इसमें क्या है सिक्स, तो कौन सा लार्जेस्ट हुआ एट, तो eight thousand six hundred fifty one. और लास्ट में स्मॉलेस्ट कौन सा हो जाएगा six thousand seven hundred eighty five. तो इसमें क्या होगा, लार्जेस्ट से स्मॉल की तरफ आ रहे हैं हम। अब सेकंड एग्जांपल हम देखते हैं, ये भी five digit, five digit, five digit, four digit और फाइव डिजिट। अब सबसे पहले हम फाइव डिजिट वालों को काउंट करेंगे, मतलब देखेंगे कौन सा सबसे लार्जेस्ट है। अब इसमें क्या है सिक्स फोर फोर फोर, तो सबसे पहले क्या आ जाएगा हमारा सेवन, सेवन भी तो है। अब सबसे पहले क्या है, सबसे लार्जेस्ट कौन सा है सेवन, तो seven seventy thousand four hundred fifty six. अब इसमें भी सिक्स है, अच्छा अब सिक्स फोर और फोर, तो अब क्या हो जाएगा sixty seven thousand four hundred thirty six.
अब क्या है, इसमें भी फोर है और इसमें भी फोर है, तो अब क्या देखेंगे हम, थाउजेंड प्लेस पे देखेंगे। इसमें भी थ्री है, इसमें भी थ्री है। फिर उसके बाद हम हंड्रेड प्लेस पे देखेंगे, इसमें फाइव और इसमें एट। तो हंड्रेड प्लेस पे कौन सा लार्जेस्ट हुआ, forty three thousand eight hundred thirty six आ गया ये। अब उसके बाद क्या आ जाएगा, forty three thousand five hundred thirty six, और सबसे स्मॉलेस्ट वाला लास्ट में आ जाएगा। तो DESCENDING ऑर्डर क्या है, लार्जेस्ट से स्मॉलेस्ट की ओर। आपका ASCENDING AND DESCENDING ORDER का चैप्टर खत्म होता है। Thank you.